हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आप लोगों को पता होगा कि गवर्नमेंट के नियम के अनुसार आपका राशन कार्ड आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। अगर आपका राशन कार्ड आधार कार्ड से लिंक नहीं है तो आप राशन नहीं ले सकते हैं या आपका राशन कार्ड ब्लॉक भी हो सकता है। तो आप सभी को परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आप खुद से अपना राशन कार्ड लिंक कर सकते हैं। इसके लिए आप हमारे वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आप समझ सकें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद क्रोम ब्राउज़र में हम W B P D S search करेंगे। सर्च करने के बाद दूसरा पेज ओपन होगा जिसमें मैं देख पा रहा हूँ नीचे में W W B P D S green colour का टिक आउट दिया होगा, मैं उस पर क्लिक करूँगा। उस पर क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे हैं आधार राशन कार्ड का ऑफिशियल पेज ओपन हो जाएगा। Online ration card life cycle management जो कि आप देख रहे हैं लिखा हुआ है। इसी के ठीक नीचे link Aadhaar and mobile with your ration card, आपका आधार कार्ड का नंबर एवं मोबाइल नंबर लिंक कर सकते हैं राशन कार्ड में। तो चलिए मैं उस पर क्लिक करके आगे बढ़ रहा हूँ। तो आप देख पा रहे हैं कि इसमें सेलेक्ट कैटेगरी, आपका कार्ड कौन सा कैटेगरी का है वो पूछ रहा है। तो आप अपना कैटेगरी देख लीजिए, आपका R K S Y one है, टू है, A Y S P H H P H H जो भी है आप सिलेक्ट करके आप अपना राशन कार्ड का नंबर इंटर करें। तो मैं अपना राशन कार्ड का नंबर इंटर कर रहा हूँ। इंटर करने के बाद मैं सर्च करूँगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैं टाइप कर रहा हूँ। टाइप करने के बाद मैं सर्च किया तो मेरा नाम, मेरा हेड ऑफ फैमिली, मेरा mobile number, Aadhaar link status check हो, जैसे कि मैं शो हो रहा है आप देख पा रहे हैं। तो मेरा आधार कार्ड का status Aadhaar is not linked, मतलब मेरा आधार कार्ड का नंबर लिंक नहीं है राशन कार्ड से। तो मैं लिंक करना चाहता हूँ। Link Aadhaar and mobile number पर क्लिक करके मैं अपना आधार बारह डिजिट का आधार नंबर टाइप करके सेंड ओटीपी पर क्लिक करूँगा। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद हमारा आधार कार्ड के अंदर जो हमारा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी जाएगा। जैसे कि मैं सेंड ओटीपी पर क्लिक किया, मेरा मोबाइल में ओटीपी आ चुका है। मैं ओटीपी टाइप करके सबमिट कर रहा हूँ। तो मैं सबमिट कर रहा हूँ। देखिए मैं सबमिट कर चुका। सबमिट करने के बाद आप देख पा रहे हैं कि आप हमारा टोटल डिटेल्स सामने आ गया। मेरा नाम, मेरा पापा, मेरे father's name, date of birth, district, pin code, सारा सब कुछ ए टू जेड आपको सामने में दिखेगा। इसके बाद आप वेरीफाई एंड सबमिट, नीचे में आप देख पा रहे हैं वेरीफाई एंड सबमिट, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप आपसे एक ऑप्शन आएगा जो कि उसमें ओके लिखा रहेगा, आप उस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद एक पूछा जा रहा है आपसे, do you want to change your link mobile number, क्या आप अपना मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं? अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यस, अगर नहीं चेंज करें तो नो पर क्लिक करते हैं।
तो जैसे कि आप देख पा इसी प्रकार से आप अपना राशन कार्ड में आधार कार्ड नंबर लिंक कर सकते हैं। सो दोस्तों I hope कि आपको हमारा यह वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आएगा तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मैं मेरा।